नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कल से जो नया वीक स्टार्ट होगा उसमें मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है, मार्केट के लिए क्या सेंटीमेंट बन रहा है। कह सकते हैं अब इलेक्शन के लिए ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, एक महीना ही बचा है, है तो उससे पहले मार्केट क्या करने की कोशिश करेगा इस चीज़ को हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे और थोड़ा सा प्रिडिक्शन करने की कोशिश करेंगे कि मार्केट का नेचर और बिहेवियर किस तरीके का रह सकता है आगे आने वाले दिन में और इस वीक में मार्केट कैसा रहेगा इसको भी हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले देखो, सबसे पहले हम समझते हैं यहाँ पे अगर हम ग्लोबल मार्केट का सिनेरियो देखें तो एक बार हम चलते हैं और यहाँ पे हम देखते हैं डाउ फ्यूचर का चार्ट और अंडरस्टैंड करते हैं कि ग्लोबल सिनेरियो कैसा है, क्योंकि ग्लोबल काफ़ी अच्छा मार्केट कर रहा है, डाउ भी अच्छा कर रहा है, नैस्डैक भी अच्छा कर रहा है, तो कहीं ना कहीं एक दूसरे को देख के ईजिली मार्केट अपने आप को कैचअप करने की कोशिश करता है। तो अगर आप देखोगे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में डाउ जोन्स करीब 145 पॉइंट गिर के बंद हुआ, नैस्डैक करीब 130 पॉइंट गिर के बंद हुआ है। ऐसा कुछ ज़्यादा दिख नहीं रहा क्योंकि यहाँ पे विक्स बिल्कुल भी जंप नहीं हुआ है, ऑलमोस्ट 14 के आसपास है S and P 500 VIX. तो ग्लोबल मार्केट में स्टेबिलिटी बनी हुई है, थोड़ी बहुत Profit बुकिंग यहाँ पे आती रहेगी, ये चीज़ क्लियरली समझ लीजिए। तो ठीक है, ग्लोबल मार्केट से हमें कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम फ़िलहाल तो नहीं दिख रही है। ठीक है, अपने मार्केट में चलते हैं। तो सबसे पहले देखो ये निफ्टी का वीकली चार्ट है और ये जो लाल लाइन देख रहे हो ना आप, ये निफ्टी की वीकली क्लोजिंग थी, जो कि हम देखें सबसे हाईएस्ट वीकली क्लोजिंग अगर हम अंडरस्टैंड करें तो यहाँ पे 1 2 3 4 5 6, 6 वीक के बाद ये आई है, जो कि हमने लास्ट फ्राइडे को क्लोजिंग दी थी। ठीक है, अब एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि ये जो पर्टिकुलर पॉइंट है ये आपके लिए रेजिस्टेंस है, यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यानी 22,155 का जो लेवल है ये आपके लिए एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। ये पॉइंट ध्यान में रखना है, इसके ऊपर ही हम एक ब्रेकआउट मान सकते हैं। ठीक है, इतना आपको क्लियरली समझ में आ गया। अब इसके ऊपर ब्रेकआउट आएगा तो जाहिर सी बात है जो टारगेट खुलेगा वो 22,250 और 300 के लेवल का खुलेगा, हो सकता है 400 भी चला जाए क्योंकि इंडेक्स बड़ा है, आधा परसेंट भी चलेगा तो भाई सीधी बात है डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट ऐसी मूव कर जाता है। ठीक है, ये पॉइंट आपको क्लियरली समझना है। बट एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि अगर इसने मान लीजिए इस बार भी अगर रेजिस्टेंस लिया इस पर और फिर ये नीचे की तरफ मूव किया तो ये लो सबसे इम्पॉर्टेंट रहेगा। इस लो के नीचे ये शार्पली गिर सकता है। क्यों? क्योंकि आप देखोगे यहाँ पे जो पहली सेलिंग आई यहाँ पे इसने ऑलमोस्ट लो बनाया, फिर दोबारा जब ये नीचे गया तो इसने ये लो बनाया, फिर ये ऑलमोस्ट एक कंसोलिडेशन किया और फिर ये नीचे गया तो इसने ये लो बनाया। ठीक है ना, तो कहीं ना कहीं लो ऊपर की तरफ शिफ्ट हुए हैं, ये ध्यान में रखिएगा। तो अगर ये अब की बार ये लो ब्रेक हुआ तो फिर एक स्विंग लो भी ये बना सकता है। ये थोड़ी ओवरऑल एनालिसिस है जो आगे आने वाले 20 दिन 25 दिन के लिए आपको काम आएगी। ठीक है, तो वीकली क्लोजिंग में सबसे हाईएस्ट क्लोजिंग ये है जो कि हमें लास्ट वीक देखने को मिली थी। ठीक है, अब अगर यहाँ पे हम शॉर्टर टाइम फ्रेम में चलें और ओवरऑल रेंज के हिसाब से बात करें मार्केट की, तो उसके हिसाब से हम यहाँ पे 30 मिनट का चार्ट लगाते हैं। ठीक है, ये निफ्टी का थर्टी मिनट का चार्ट है, आपको दिख रहा है क्लियरली, ठीक है। अब इसमें आपको समझना क्या है, इसमें आपको ये समझना है कि ये जो ऊपर का लेवल है, है वो एक रेजिस्टेंस है, ठीक है। ये जो लेवल हमने ऊपर मार्क किया हुआ है, ये इसको थोड़ा और नीचे कर लेते हैं। यहाँ पे ये एक रेजिस्टेंस एरिया है और नीचे हमारे पास क्या है, ये जो पर्टिकुलर लेवल्स हैं ये हमारे पास एक सपोर्ट एरिया है, ठीक है। ये दिख रहा है आपको यहाँ पे। थोड़ा सा और अगर चार्ट को मैं आवरली पे कर देता हूँ तो शायद आपको, ठीक है, ये क्लियरली यहाँ पे ये दिखेगा कि हमारे पास नीचे के लेवल्स पे ये एक सपोर्ट एरिया है निफ्टी के लिए, ठीक है, और ऊपर हमारे पास एक रेजिस्टेंस है, ठीक है। ऊपर अगर रेजिस्टेंस को हम देखें तो यहाँ पे ये इस लेवल से गिरा था, नीचे आया, ठीक है, फिर दोबारा सेम लेवल से हमें सेलिंग देखने को मिली थी, नीचे आया और अब ये दोबारा से है, ठीक है। तो ऑलरेडी अभी दो बार ही टेस्ट हुआ है ऊपर का लेवल। दो बार क्यों बोले हम, एक ही बार टेस्ट हुआ तो चांसेस वेरी हाई कि यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर सकता है, क्योंकि अभी ये इतना वीक नहीं हुआ है। बट अगर नीचे के लेवल पे बोलें तो हम ये यहाँ पे हमने इसको एक बार टेस्ट किया, फिर हम दोबारा ऊपर खड़े, इसको हमने ब्रेक किया ऑलमोस्ट, फिर दोबारा इसी लेवल पे हम आए, यानी एक दो बार ये हो गया, तीन, फिर दोबारा हमने इसको यहाँ पे टेस्ट किया, फिर दोबारा यहाँ पे हमने, तो नीचे का लेवल तो हमने चार से पाँच बार टेस्ट कर चुके हैं, लेकिन ऊपर का जो लेवल है सिर्फ हम पहली बार ही दूसरी बार टेस्ट करने के लिए आए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे चांसेस वेरी हाई, यानी अगर मैं यहाँ पे रेशो देखूँ तो मेरे लिए 80% शॉर्ट साइड का रेशो होगा, 20% बाय साइड का होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या है, दूसरा अटैम्प्ट है, इसके लिए कुछ ऐसा मल्टीपल अटैम्प्ट नहीं हो गए हैं जिसकी बेसिस पे ये इसको ब्रेक करके ऊपर की तरफ मूव कर जाए। हो सकता है ये एक दो दिन यहाँ पे टाइम पास करे और फिर दोबारा नीचे की तरफ आ जाए। तो मैं यहाँ पे क्या है, यहाँ पे शॉर्ट साइड की ट्रेड सबसे पहले ढूंढूंगा, बाइक की ट्रेड सबसे बाद में ढूंढूंगा। ये चीज़ क्लियरली समझ लीजिए। अब लेवल कौन सा हो सकता है शॉर्टिंग के लिए, या तो मैं लेवल के हिसाब से काम करूँगा, मींस अगर मान लीजिए लेवल्स के लिए सबसे अच्छा लेवल है कि अगर ये बाईस हज़ार के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तो मैं इसको शॉर्ट करूँगा। टारगेट दोबारा से मैं आपको अराउंड इक्कीस हज़ार सात सौ का लेके चलूँगा या फिर इक्कीस हज़ार छः सौ का लेके चलूँगा। अगर पोजिशनल ले रहा हूँ तो मैं इक्कीस छः सौ का लेके चलूँगा, और अगर इंटरडे के बेसिस पर काम कर रहा हूँ तो इक्कीस आठ सौ, इक्कीस सात सौ का लेके चलूँगा, ठीक है। इतना आपको क्लियरली समझ में आ गया, यानी बाईस हज़ार के नीचे मैं इसको डेफिनेटली ज़रूर शॉर्ट करूँगा, ये ध्यान में रखिएगा। तो सिंपल ही चीज़ है, कल के लिए हमारे पास क्या लेवल है, है बाईस हज़ार के नीचे निकलेगा तो हम इसको सेल करेंगे। ऊपर की तरफ बाइंग के लिए फ़िलहाल कुछ दिख नहीं रहा है, क्योंकि हो सकता है गैप अप खुल जाए, हो सकता है फ्लैट खुल जाए, तो ऊपर की तरफ बाइंग के लिए नहीं दिख रहा है। बट नीचे अगर बाईस हज़ार के नीचे जाता है तो डेफिनेटली हम इसको ज़रूर सेल करेंगे। टारगेट होना चाहिए इक्कीस हज़ार नौ सौ का, और अगर नौ सौ ब्रेक करता है तो वह नेक्स्ट टारगेट इक्कीस हज़ार आठ सौ का हम लेके चलेंगे। तो ये निफ्टी का हो गया। बैंक निफ्टी देख लेते हैं। तो बैंक निफ्टी की अगर हम देखेंगे तो आवरली अगर हम क्लोजिंग देखें इसकी बैंक निफ्टी की, तो हमें क्या दिख रही है कि इसकी जो क्लोजिंग है वो फोर्टी सिक्स 384 के आसपास आई, जिसमें कि अगर देखा जाए तो 46,500 हमारे पास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, क्योंकि यहीं से इसने यहाँ से एक शार्प सेलिंग दिखाई थी, फिर दोबारा ये इसी लेवल के आसपास से इसने फिर शार्प सेलिंग दिखाई थी और अब ये दोबारा इस लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो हो सकता है ये इस अटेम्प्ट में भी ये दोबारा से एक शार्प सेलिंग दिखा सकता है, ठीक है, या फिर ये एक कंसोलिडेशन करेगा यहाँ पे, ये ध्यान में रखिएगा। बट किस लेवल के नीचे शार्प सेलिंग आ सकती है उसको हमें अंडरस्टैंड करना है। तो जाहिर सी बात है 46,000 के नीचे अगर ये ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो हम इसको सेल करेंगे, ठीक है। 46,000 के नीचे इसको हम सेल करेंगे, या फिर आप चाहो तो 46,200 के नीचे भी इसको सेल करने की कोशिश कर सकते हो। बट 46,000 के नीचे जाएगा तो फिर एक अच्छा सेल बनेगा फिर, क्योंकि इसके पास फिर जो सीधा सीधा टारगेट आएगा वो अराउंड आएगा 45,600 का। तो यहाँ से एक 400 पॉइंट का करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। बाइंग के केस में मैंने आपको बताया निफ्टी रेजिस्टेंस के आसपास है, तो ज़्यादा बाइंग के बारे में मैं ऊपर के लेवल पर इंटरेस्टेड नहीं हूँ। तो फिलहाल यही चीज़ है कि कोई भी नेगेटिव सेटअप बनता है तो आप सेल साइड के पोजीशन ढूंढ सकते हो, खासकर निफ्टी के अंदर और बैंक निफ्टी के अंदर। बैंक निफ्टी वीक रहता है तो बैंक निफ्टी में आप पहले ढूंढिएगा, निफ्टी में थोड़ा सा बाद में ढूंढिएगा, क्योंकि दोनों इंडेक्स अपने रेजिस्टेंस के आसपास ट्रेड कर रहे हैं, तो चांसेस वेरी हाई कि यहाँ से हो सकता है एक दो दिन के कंसोलिडेशन के बाद एक डाउनवर्ड कह सकते हैं, एक डाउन साइड की एक मूवमेंट हो जाए और फिर आपको एक अच्छा Profit यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।